हेलो, नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार RAJASTHAN CLASSES पर। आज राजस्थान जीके सुपर थर्टी रहेगा दोस्तों। हिस्ट्री के महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे जो आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, हिस्ट्री के, राजस्थान हिस्ट्री के। ओके, तो दोस्तों अगर आप कर रहे हैं कांस्टेबल भर्ती परीक्षा की तैयारी या वनपाल वनरक्षक की, या फिर आप कर रहे हैं ग्राम सेवक वगैरह की, तो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होगी ये क्लास। बिना टाइम वेस्ट किए पहला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर चलेगा। बहुत बढ़िया, सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जो भी भाई बहन पहली बार है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको डेली ये क्लास रात को नौ बजे आराम से मिल सके। चलिए, सावन भादो महल गोपाल महल किस जिले में स्थित है? सावन भादो महल और गोपाल महल जो है किस जिले में स्थित है? तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा भरतपुर में। कहाँ पर है प्यारे दोस्तों? भरतपुर में। किसके द्वारा बनवाया गया? बोले सर आ, वैसे ये जो है ना, ये है कहाँ पर? ये है डीग में, ठीक है, डीग भरतपुर में बदन सिंह के द्वारा बनवाया गया। किसके द्वारा? बदन सिंह के द्वारा। तो ये चीज़ें ध्यान रखना, बहुत ही शानदार क्वेश्चन था ये। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर, मानसिंह के राजकवि पुंडरीक विठल ने निम्न में से कौन सा साहित्य लिखा? राग चंद्रोदय लिखा, या फिर राग मंजरी लिखा, या फिर जो है नर्तन नर्तन निर्णय लिखा? क्या लिखा दोस्तों ये आपको बताना है। तो डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। सारे के सारे मानसिंह के राजकवि ने लिखा पुंडरीक विठल ने। ये पुंडरीक विठल किसके राजकवि थे? मानसिंह के थे। तो ऐसे आप लोग ध्यान रखेंगे क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा कि जोरावर सिंह बारहठ का जन्म किस जिले में हुआ था? जोरावर सिंह बारहठ का जन्म जो है किस जिले में हुआ? तो आप सबको जानकारी होगी कि उदयपुर में हुआ जोरावर सिंह बारहठ का जन्म। केसर सिंह बारहठ का छोटा भाई, केसरी सिंह बारहठ का छोटा भाई और प्रताप सिंह बारहठ का चाचा, यही ना? बिल्कुल। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए, अरण्यवासिनी देवी मंदिर का निर्माण जयंतक मेहतर ने कराया, ऐसा सामोली शिलालेख से ज्ञात होता है। ठीक है, आसान सा प्रश्न है, अरण्यवासिनी देवी मंदिर का निर्माण किसने कराया? जयंतक मेहतर ने करवाया, और ये है जो सामोली शिलालेख से ज्ञात होता है, जिसे अब क्या कहते हैं, अब हम इस मंदिर को क्या कहते हैं? तो आप सभी का राइट आंसर ए ऑप्शन ही होगा, जावर माता का मंदिर फिलहाल हम कहते हैं इस वक्त। ठीक है, ध्यान रखना दोस्तों, अच्छा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन है, सरिस्का पैलेस का निर्माण किसने करवाया? सरिस्का पैलेस का निर्माण जो है जय सिंह ने करवाया, राम सिंह ने, टोडा राय सिंह ने या राव जैत्र सिंह ने? तो आप सभी का राइट आंसर होगा जय सिंह। दोस्तों क्या हो जाएगा? जय सिंह ने इसका निर्माण करवाया था उन्नीस सौ दो के आसपास में, ठीक है, अलवर में है जो कि है। अगला क्वेश्चन है, दुर्गा प्रसाद चौधरी को किस उपनाम से जानते हैं हम? दुर्गा प्रसाद, दुर्गा प्रसाद चौधरी को किस नाम से हम जानते हैं? महोपाध्याय नहीं सर, आ, कप्तान जी बिल्कुल कप्तान के नाम से हम जानते हैं। सी बी ऑप्शन आप सभी का लॉक हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन? बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। और महोपाध्याय ये कवि श्यामल दास को कहा जाता है, वैसे इनको ये उपाधि मिली हुई थी। अगला क्वेश्चन है, मौर्य राजा मान मौर्य को किसने हराकर चित्तौड़ पर अधिकार किया था? मौर्य राजा था जिसका नाम था मान मौर्य, ठीक है दोस्तों। और मान मौर्य को किसने हराया था, किसने हराकर जो है चित्तौड़ पर अधिकार किया? तो अल्लट बाद में हुए गुहिल, गुहिल सबसे पहले था ये, तो कुमार सिंह भी बाद की बात है, ये बप्पा रावल हो जाएगा। और बप्पा रावल को आप काल भोज के नाम से भी जान सकते हैं, काल भोज के नाम से भी जान सकते हैं। और इसको आ, मतलब राजस्थान का या फिर अपने मेवाड़ का क्या कह सकते हैं, मेवाड़ इतिहास का मार्टिन, आ, वो क्या है, मार्टिन कह सकते हैं, चार्ल्स मार्टिन, ठीक है, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, झुंझुनू में अवस्थित नहीं है, झुंझुनू में स्थित नहीं है प्यारे दोस्तों, ये आपको बताना है। सुपर सा क्वेश्चन है और सभी का सही उत्तर होगा ये बीनगढ़ है, सूरजगढ़ भी है और श्यामगढ़ भी है, अमीरगढ़ कहाँ पर है, टोंक में, जैसे आप भूमगढ़ भी कह सकते हैं, भूमगढ़ के नाम से भी जाना जाता है ये, ठीक है। अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर दूं, लेकिन ध्यान रखना बीसाऊ किला कहाँ पर है दोस्तों, वो भी ये बीनगढ़ दुर्ग है, सूरजगढ़ दुर्ग है, श्यामगढ़ दुर्ग, बीसाऊ दुर्ग है, ठीक है। और मैं आपके लिए लिख दूँ यहाँ पे खेतड़ी दुर्ग है, ठीक है, और भोपालगढ़ दुर्ग है। ये सारे दुर्ग जो है ना ये अपने झुंझुनू में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोहर मगरी नामक महल किस दुर्ग में है? मोहर मगरी नामक महल जो है ना कौन से दुर्ग में है? तो आपको बताना है सज्जनगढ़ किला होगा या झुंझुनू के किले में है या फिर अपने जैसलमेर के किले में या चित्तौड़गढ़ में। तो आपका सही उत्तर होगा मोहर मगरी। मोहर मगरी जो है ना ये चित्तौड़गढ़ के किले में दोस्तों। जैसे और भी बहुत सारे कल्ला राठौड़ की छतरी है, रैदास की पद्मिनी महल है, नवल खान महल है, बहुत सारे जो कि यहाँ पे है। Next question show on your screen, Abheda महल किस नदी के किनारे स्थित है? अभेड़ा महल जो है ना कौन सी नदी के किनारे, और आप सबको पता तो होगा ही कि अभी अभेड़ा महल कोटा में है। और नदी की बात करें तो चंबल नदी के किनारे है दोस्तों। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। माई का यहाँ पे वास्ता भी नहीं है, चंद्रेसल भी वैसे उसी क्षेत्र में बहती है, पर अपना सही उत्तर जो होगा सी ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुंशी देवी प्रसाद ने राजपूताने का कर्ण जो है किस बीकानेर शासक को कहा? मुंशी देवी प्रसाद ने, देवी प्रसाद ने इनको कानून की माता भी बोला जाता है, कानून की माता, ठीक है। तो देखिए मुंशी देवी प्रसाद ने राजपूताने का कर्ण कहा था राय रा, राजा राय सिंह को, बी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। ये कहाँ के शासक थे? बीकानेर के शासक थे दोस्तों, ठीक है। और राजपूताने का कर्ण इनको कहा गया।
इनको कर्मचंद्र, कर्मचंद्र वंशोत्कीर्तनक में इनको राजेंद्र भी कहा गया है, ध्यान रखना, ठीक है प्यारे दोस्तों। और अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है, देखिएगा, मिर्जा राजा जयसिंह के दरबारी कवि जो थे वो कौन थे? मिर्जा राजा जयसिंह जो कि सवाई जयसिंह से पहले बने थे, तो राइट आंसर राम कवि भी थे, गोपाल तेलंग भी थे, नरोत्तम दास भी थे, तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन हो जाएगा। कितना सिंपल सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर ये लो। अगला क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि भाई लॉर्ड कर्जन के निर्देश पर सर जॉन मार्शल द्वारा मैगजीन दुर्ग में राजकीय संग्रहालय कब स्थापित किया गया? लॉर्ड कर्जन के निर्देश पर सर जॉन मार्शल द्वारा मैगजीन दुर्ग में राजकीय संग्रहालय कब स्थापित किया गया? तो आप सभी का राइट आंसर जो होगा वो हो जाएगा 19 अक्टूबर, है ना? हाँ सर, 19 अक्टूबर, 19 अक्टूबर 1908 में किया गया। दोस्तों ध्यान रखना, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। इसके प्रथम अधीक्षक की बात करें तो ओझा पंडित हीराचंद गौरीशंकर ओझा को बनाया गया था। अगला क्वेश्चन है, बृहस्पति देव का मंदिर किस जिले में स्थित है बताइए। बृहस्पति देव का, बृहस्पति देव का जो मंदिर है ये कौन से ज़िले में स्थित है ये आपको बताना है। तो आप सबको पता है कि ये बृहस्पति देव का जयपुर में स्थित है ये मंदिर, ठीक है। कहाँ पर है? जयपुर में। ये भारत का दूसरा है, राजस्थान का पहला है, ध्यान रखना, ठीक है। मतलब दुर्गा, दुर्गापुर में निर्माणाधीन है वैसे तो। अगला क्वेश्चन है, भैंसरोडगढ़ दुर्ग किस श्रेणी में आता है? भैंसरोडगढ़ दुर्ग जो है ना कौन सी श्रेणी में आता है ये आपको बताना है। गिरी दुर्ग, वन दुर्ग, अब दोनों या इनमें से कोई नहीं। भैंसरोडगढ़ जो दुर्ग है ना प्यारे दोस्तों, काफ़ी भाई बहनें क्या करेंगे, वही जो मैंने आपको काफ़ी बार बताया कि ऐसे टूट पड़ेंगे ए और बी पे कि सर सी ऑप्शन सही होगा। अरे भाई साहब, भैंसरोडगढ़ जो दुर्ग है ना ये जल दुर्ग है। कैसा दुर्ग है? जल दुर्ग है। और मतलब इसको राजस्थान का वेल्लोर भी कहते हैं, राजस्थान का वेल्लोर भी कहते हैं। और चित्तौड़गढ़ में स्थित है, ना तो गिरी दुर्ग है ना वन दुर्ग है, तो इनमें से कोई नहीं, मतलब आपका डी ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। ये कैसा दुर्ग है? ये एक जल दुर्ग है दोस्तों, ध्यान रखना, ठीक है। अगला क्वेश्चन, मेवाड़ के राज चिन्ह पर अंकित शब्द कौन सा है, या अंकित जो, अ, इनका जो है चिन्ह क्या है? यतो धर्म स्तुतो जय, चंद्रमुखी गणगौर, गढ़ दिल्ली गढ़ आगरो, अधगढ़ बीकानेर, या इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब, सटीक जवाब ए ऑप्शन को लॉक करेंगे, है ना। अगला क्वेश्चन है, आज़ादी के दीवाने और जैसलमेर के गुंडा राज नामक दो पुस्तकें लिखी गई, किसके द्वारा लिखी गई? आज़ादी के दीवाने व जैसलमेर के गुंडा राज नामक दो पुस्तकें के लिखी गई। दोस्तों सबको पता होनी चाहिए, सी ऑप्शन सागरमल गोपा के द्वारा, है ना। किसके द्वारा? सागरमल गोपा के द्वारा। और ये कहाँ के थे? ये जैसलमेर के। और आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रणकपुर जैन मंदिर के शिल्पी जो थे ना वो कौन थे? मंडन तो नहीं थे, ये तो कुंभलगढ़ के थे। जैता भी नहीं होगा, कवयित्री भी नहीं होगा, देपाक हो जाएगा आपका ए ऑप्शन देपाक, या फिर आप कह सकते हैं इनको दीपा, ठीक है। ध्यान रखना दोस्तों, निर्माण जो करवाया था वो धर्णक शाह ने करवाया था, धर्णक शाह ने करवाया था, ठीक है। और धर्णक शाह जो था ये कौन था? ये कुंभा का वित्त मंत्री माना जाता है वैसे। अगला क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपकी स्क्रीन पर है, मदरसा ए हुनरी की स्थापना किसके समय में की गई थी बताइए। मदरसा ए हुनरी, आपको पता होना चाहिए कि मदरसा ए हुनरी जो है ना ये है कहाँ पर? तो दोस्तों ये है अपने जयपुर में। कहाँ पर है प्यारे दोस्तों? जयपुर में। और इसकी स्थापना जो करी थी वो करी थी राम सिंह द्वितीय ने। ए ऑप्शन को आप सभी लॉक करेंगे। मतलब इनके शासनकाल की बात करें अठारह सौ पैंतीस से पचपन, सॉरी अस्सी तक रहा था इनका शासनकाल, ठीक है। और इसका वैसे बाद में जो नाम है ना, बाद में नाम चेंज भी किया गया था, अ, Maharaja school of arts and crafts नाम से। अगला क्वेश्चन है, चारुमती कहाँ की निवासी थी बताइए। चारुमती जो थी ये कहाँ की निवासी थी? किशनगढ़ की, चित्तौड़गढ़ की, जोधपुर की या प्रतापगढ़ की? दोस्तों आपको पता होगा कि औरंगजेब के विरुद्ध जाकर, औरंगजेब के विरुद्ध में जाकर जो है महाराणा राज सिंह ने चारुमती से विवाह किया था। ये चारुमती किशनगढ़ की थी, ठीक है। और किशनगढ़ का था शासक रूप सिंह, रूप सिंह की ये पुत्री थी, ध्यान रखना दोस्तों। अच्छा क्वेश्चन है, लॉक कीजिएगा। और अगला क्वेश्चन ये रहा, शुभ कुंवरी का विवाह किसके साथ हुआ? सर पता नहीं विवाह किसके साथ हुआ, कैसे हुआ, हमें नहीं पता, लेकिन जैसे भी हुआ ये हमें क्यों पूछ रहे हैं ना, यही बात होगी ना। विवाह इनका हुआ, पूछा जा रहा हमसे, बिल्कुल साहब पूछा जाएगा। विवाह भी मतलब ऐसे किए कि ये मतलब विश्वविख्यात हुए। तो कुछ कोशिश है, कुछ मेहनत आप भी कर लीजिएगा, आपका भी विश्वविख्यात होगा, नहीं तो गांव विख्यात तो हो गई होगा, है कि नहीं। चलिए तो यहाँ पे राइट आंसर अपना ए ऑप्शन हो जाएगा, महारावल बैरीसाल के साथ शुभ कुंवरी का विवाह हुआ था। ये जो थी ना शुभ कुंवरी, ये वीरमदेव की पुत्री थी, मेड़तिया राठौड़ वीरमदेव की पुत्री थी, ध्यान रखियो साहब। अगला क्वेश्चन है, गढ़ बीटली दुर्ग किस दुर्ग को कहा जाता है? बताइए दोस्तों, कितना सुपर क्वेश्चन है। सुपर थर्टी में आपको कितने प्रश्न सही करने ये भी आप देख पाएंगे इस पूरे प्रश्न को कंप्लीट करने के बाद, पूरी वीडियो को कंप्लीट करने के बाद। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर तारागढ़ दुर्ग हो जाएगा। तारागढ़ दुर्ग को आप अजमेर दुर्ग भी कहते हैं। तारागढ़ दुर्ग को आप राजस्थान का हृदय भी कहते हैं, राजस्थान का हृदय, ठीक है। अरावली का अरमान भी बोल सकते हैं, अरावली का अरमान, क्योंकि ये सेंटर में, राजपूताना की कुंजी भी बोल सकते हैं, राजस्थान का जिब्राल्टर भी बोल सकते हैं। और कुछ मत बोलियो भैया, ये नाम भी बहुत मुश्किल है याद होने है कि नहीं। चलिए, शेखावाटी की स्वर्ण नगरी किसे कहते हैं? हाल ही का क्वेश्चन है और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हाल ही का मतलब ये कोई दिल्ली का क्वेश्चन है साहब, ये अपन दिल्ली करते हैं। तो शेखावाटी की स्वर्ण नगरी है नवलगढ़, और नवलगढ़ जो है हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है भैया। किसके लिए? हवेलियों के लिए प्रसिद्ध है। झुंझुनू हो जाएगा आपका राइट आंसर, ठीक है, आ, मतलब नवलगढ़ झुंझुनू हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, अचलगढ़ दुर्ग किस झील के किनारे स्थित है? अचलगढ़ जो दुर्ग है ना, कहाँ पे सर? वो है अपने सिरोही में। जी बिल्कुल बिल्कुल सही पकड़े आप। अचलगढ़ दुर्ग जो है ना किस झील के किनारे स्थित है? तो ये मंदाकिनी झील के किनारे स्थित है। कौन सी झील के किनारे? मंदाकिनी झील के किनारे स्थित है, सिरोही में है और ये आबू पर्वत पर बना हुआ है। इसका निर्माण परमारों ने करवाया था, लेकिन उसके बाद पुनर्निर्माण जो कुंभा ने चौदह सौ बावन में करवाया था। ध्यान रखियो साहब। अगला क्वेश्चन नंबर पच्चीस आप सभी की स्क्रीन पर देखिए, सुपर क्वेश्चन है। वीर हाड़ी रानी सहल कंवर का विवाह किसके, किससे हुआ था या किसके साथ हुआ, एक ही बात है। चलो साहब बताइए राइट आंसर क्या होगा? राव रतन सिंह हो जाएगा। ऑप्शन कौन सा है ये आप जान ही गए होंगे, है ना। तो राव रतन सिंह के साथ हुआ था। और आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। जोधपुर में स्थित विद्यासाल और शैलबाग के महलों का निर्माण करवाया था किसने? जोधपुर में स्थित विद्यासाल और शैलबाग के महलों का निर्माण किसने करवाया था? तो दोस्तों तखत सिंह ने करवाया था। किसने करवाया था? तखत सिंह ने। और Takhat Singh option number C के साथ हो जाएगा राइट आपका। ओके, अगला क्वेश्चन आप सभी के स्क्रीन पर है। और आदिवरा, आदिवरा मंदिर का शिलालेख नौ सौ चौवालीस ईस्वी का है और उदयपुर के कौन से स्थान पर? देखिए दोस्तों थोड़ा सा हिंट मैं आपको दे रहा हूँ कि आदिवरा मंदिर का शिलालेख कब प्राप्त हुआ, कब का है? तो नौ सौ चौवालीस ईस्वी का है। कहाँ पर प्राप्त हुआ? कि उदयपुर में प्राप्त हुआ। उदयपुर के किस जगह पे हुआ? बोले सर आहड़, वेरी गुड, आहड़, ठीक है। और आदिवराह आहड़, ठीक है, ऐसे आप याद रख पाएंगे इसको। और अगले क्वेश्चन को देखते हैं नंबर अट्ठाईस। सम्राट यंत्र जिसे हम बोलते हैं दुनिया की सबसे बड़ी सूर्य घड़ी जयपुर के किस स्थान पर है? सम्राट यंत्र दुनिया की सबसे बड़ी सूर्य घड़ी है, जयपुर के किस स्थान पर है ये आपको बताना है, जल्दी से बता दीजिएगा। तो राइट आंसर आपका होगा डी ऑप्शन। चंद्र महल में नहीं है, जल महल में भी नहीं है, नाहरगढ़ में भी नहीं है, क्योंकि ये जो है ये है जंतर मंतर में। जो जंतर मंतर बना हुआ है, जो वेधशाला बनी हुई है, ठीक है भैया, और उसी के अंदर ये सम्राट यंत्र नामक घड़ी है। ओके भाई साहब आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, सारणेश्वर महादेव मंदिर किस गांव में स्थित है? मतलब सिरोही के कौन से गांव में स्थित है, यही पूछा जा रहा है ना। हाँ जी बिल्कुल आसान है। देरी सेरी गांव नहीं होगा, माउंट आबू नहीं होगा, इनमें से कोई भी नहीं, मतलब कि सिरावना गांव हो जाएगा बी ऑप्शन।
सिरावना गांव हो जाएगा राइट आंसर। नंबर तीस क्वेश्चन आप सभी की स्क्रीन पर लास्ट क्वेश्चन है आज का, और आज इतनी सुपर फास्ट क्लास हुई है पता ही नहीं चला है कि नहीं। चलो भैया, द्वारिकाधीश भट्ट किसके दरबारी कवि थे जिन्होंने वाणी वैराग्य लिखा? द्वारिकाधीश भट्ट जो है किसके दरबारी कवि थे जिन्होंने वाणी वैराग्य लिखा? तो आप सभी का राइट आंसर होगा सवाई माधो सिंह। दोस्तों क्या हो जाएगा? सवाई माधो सिंह हो जाएगा राइट आंसर। बी ऑप्शन को लॉक कर देंगे, ठीक है, ओके ना। द्वारकाधीश भट्ट किसके दरबारी कवि थे? तो सवाई माधो सिंह के थे, और मराठों की इन्होंने सहायता की थी, आप सबको याद हो तो मराठों की, और इन्हीं के समय में वो हुआ था कत्लेआम भी तो हुआ था ना, है ना। चलिए साहब, लास्ट क्वेश्चन जिसका आंसर आपको देना होगा बाहर आके कमेंट सेक्शन में, उम्मीद करता हूँ सभी देंगे। जयपुर के कछवाहा वंश के अंतिम शासक जो थे वो कौन थे? सवाई राम सिंह सेकंड, सवाई मान सिंह सेकंड, सवाई मान सिंह, देखिए सवाई राम सिंह सेकंड, सवाई मान सिंह, माधो सिंह सेकंड, मान सिंह सेकंड या भवानी सिंह। तो इसका जवाब आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। कोई भाई बहन अगर RAJASTHAN CLASSES पर पहली बार हैं तो मैं आपके लिए RAJASTHAN CLASSES के व्हाट्सएप नंबर यहाँ पर दे रहा हूँ, जिस पर आप मैसेज करके अपना नाम और ज़िला बताकर जो है आप ग्रुप में ज्वाइन हो सकते हैं। तो ये RAJASTHAN CLASSES के नंबर है। और दोस्तों वेबसाइट काफ़ी भाई बहनों को नहीं पता है वेबसाइट वाला, तो वेबसाइट भी मैं आपको बता दूं एक बार इसी क्लास में आपको। जैसे दोस्तों आप सबको पता तो होगा ही कि वेबसाइट क्या है क्या नहीं है। वैसे मैं लिंक आपको देता ही हूँ, पर आपके पास अगर लिंक नहीं आए ना तो आप है ना गूगल क्रोम में जाओ और rajasthanclasses dot in लिखो तो आपके लिए वेबसाइट ओपन होके आ जाएगी डायरेक्टली, जैसे ये आ रही है यहाँ पे, ठीक है। तो अब आपको देखिए यहाँ पर अगर है ना, देखिए दोस्तों यहाँ पर देखिए ये लेटेस्ट पोस्ट है, पोस्ट है, ठीक है। जो भी लेटेस्ट पोस्ट होती है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगी। एक बार मैं इसको है ना आपके इसको मैं हटाता हूँ। चलिए देखिए लेटेस्ट पोस्ट पे जाएंगे ना आप तो आपको सारा, सारे टेस्ट मिल जाएंगे, जो भी टेस्ट है। जैसे यहाँ पे टेस्ट होते रहते हैं, ये देखिए जैसे आज का टेस्ट है, अभी अभी हुआ था, ये कितने बजे, कितने बजे हुआ था, ये, ये अभी आज छः बजे हुआ था ये टेस्ट, ठीक है। तो ये है जैसे, और भी आप टेस्ट देख सकते हैं यहाँ पर, जैसे ये सुबह भारत सामान्य ज्ञान का टेस्ट हुआ था ये नौ बजे। तो ये सारे टेस्ट आप लेटेस्ट, दोस्तों मेरे कहने का मतलब ये है कि आप आराम से जैसे आपने दिन में जो भी पढ़ा, ठीक है, और रात को आप सोते समय इन दोनों टेस्ट को दे सकते हैं, या फिर आप दिन में जब भी आपको समय मिले इन टेस्ट को दे सकते हैं, सुबह नौ बजे और शाम के छः बजे वाले टेस्ट को। तो आप लेटेस्ट पोस्ट में जाकर देख सकते हैं। इसमें कोई ज़्यादा पाँच पाँच मिनट का समय लगता है, तीस तीस क्वेश्चन आपको देता हूँ डेली उसमें भी।
तो जो कि आपके एग्ज़ाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। उम्मीद करता हूँ आप टेस्ट देते होंगे, अगर नहीं भी दे रहे तो मैं कहना कहना चाहूँगा आपसे कि टेस्ट देवें, आपकी तैयारी में और भी अच्छा निखार आएगा, यकीन मानिए मेरा। तो चलिए दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर फिर से बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत आभार, दिल से शुक्रिया, क्योंकि आपने आज की क्लास के लास्ट तक बने रह के क्लास का आनंद लिया। इस प्रश्न का सही जवाब आपको बाहर आके कमेंट सेक्शन में देना है। चलिए दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।